मुरली की तान बज़ रही मुरली की तान उठ जागरे इनसान मिल जाएंगे भगवान तेरे द्वार पे पुकारता हो मुरली की तान बज़ रही मुरली की तान बज़ रही ओम शांति आज बाबा के 24 फरवरी 2021 के साकार मतुर महावाक्य है और आज बाबा ने बहुती प्रेहिम से एक बात समझाई है कि बच्चे मुझे याद करो न केवल याद करो बस मुझे ही प्यार करो क्योंकि मैं आपको सुखी बनाने के लिए हूँ बाबा ने याद के बारे में समझाते हुए कहा कि जब आप याद करेंगे बाबा को तो आप सदा हर्शित रहेंगे देविमान बट जाएगा जब आप याद करेंगे तो आप सदा बाब की याद में रहने से सतो प्रधान बन जाएगे बाबा ने कहा इसमें कोई तकलीफ नहीं है मैं तुम्हारी सारी तकलीफें दूर कर देता हूँ जब आप किसी से मिलते हो किसे भी अवसर पर मिलते हो तो कान में ये बात बोल दो कि गीता का भगवान स्वेम कहते हैं मुझे याद करो बाबा ने कहा जो बच्चे याद करते हैं वो दूसरों को भी बहुत रूची से और प्यार से कहेंगे कि बाबा को याद करो अन्तिम समय में साक्षतकार होगा कि मैंने बाबा को कितना याद किया मन का देव इमान में आते हो तो भूल जाते हो और जो बच्चे दिल से याद करते हैं बाबा को तो उनका पापों का बोज़्ा उतरता जाता है फिर बाबा ने कहा कि आप स्वपरिवर्थक आत्माई हो स्वयम का परिवर्थन करने वाला ही विश्व परिवर्थक बन सकता है आपके सोचने बोलने में जो अंतर है उसको मिटाना है इसका आत ये है कि जो भी संकल्पों में बोल में, करम में ऐ यतार्थ चीज़े है उनको बाबा की याद से मिटा देना है, अपने व्यर्थ को स्वयम समाप्त करना है, तब स्वो परिवर्तक सो विश्व परिवर्तक बनेंगे। फिर बाबा ने कहा लक्की स्टार वो है जो अनुभूतियों का परसाद प्राप्त करते हैं, जिने अनुभव की गिफ्ट प्रा बाबा मेरे साथ है, जब हम बाबा को बुलाते हैं, बाबा हाजिर हो जाता है, मैं देह से न्यारी आत्मा हूँ, जितना जितना अनुभूतियां करते जाते हैं, तो उतना उतना अनुभव बढ़ता जाता है, ऐसे बच्चों को बाबा ने का लक्की स्टार, सार है मुड्री का, मीठे बच्चे, तुम मुझे याद करू, प्यार करू, क्योंकि मैं तुम्हें सदा सुखी बनाने आया हूँ। तुम मुझे याद करू, प्यार करू, क्योंकि मैं तुम्हें सदा सुखी बनाने आया हूँ। कुछना जिन बच्चों से गफलत होती है, उनके मुख से कौन से बोल स्वते निकल जाते हैं। तकदीर में जो होगा वो मिल जाएगा, स्वर्ग में तो चले ही जाएंगे। बाबा केते हैं ये बोल पुर्शार्थी बच्चों के नहीं है, उच मर्तबा पाने का पुर्शार्थ करना है। जब बाबा आए हैं उच मर्तबा देने तो गफलत मत करो। बाबा उच मर्तबा देने आए हैं तो गफलत नहीं करनी है। केरलेस नहीं बनना है। गीते बच्चपन के दिन भुला ना देना, आज हसे कल रुला ना देना, ओम शैंति मीटे मीटे रुहानी बच्चों ने गीत की लाइन का अर्थ समझा अभी जीते जित तुम बेहद के बाप के बने हूँ, सारा कल्प तो हद के बाप के बने हूँ अब सिरफ तुम ब्रामण बच्चे, बेहद बाप के बने हूँ, जानते हो बेहद के बाप से हम बेहद का वर्सा ले रहे हैं अगर बाप को छूड़ा, तो बेहद का वर्सा मिल नहीं सकेगा भले तुम समझाते हो, प्रन्तो थोड़े में तो कोई राजी नहीं होता मनुश्य धन चाहते हैं, धन के सिवाए सुख नहीं हो सकता धन भी चाहिए, शांती भी चाहिए, निरोगी काया भी चाहिए तुम बच्चे जानते हो, दुनिया में आज क्या है, कल क्या होना है विनाश सामने खड़ा है, और कोई की बुद्धी में बाते नहीं है विनाश सामने खड़ा है, और किसी की बुद्धी में बाते नहीं है अगर समझे भी विनाश खड़ा है तो भी करना क्या है ये नहीं समझते अगर हो सकता किसी की बुद्धी में हो कि विनाश सामने खड़ा है लेकिन हमें उससे पहले क्या क्या कर लेना है ये भी समझ चाहिए तुम बच्चे समझते हो कभी भी लड़ाई लग सकती है थोड़ी ही बाबा से वर्सा लेना है पुरानी दुनिया खतम हुई की हुई जल्दी बाबा से वर्सा लेना है बाबा को सदैव याद करते रहेंगे तो बहुत हर्शित रहेंगे याद में रहने से क्या प्राप्ति हैं बहुत हर्शित रहेंगे देव इमान में आने से बाप को भूल उठाते हो जितना बाप को याद करेंगे उतना बेहद के बाप से सुख उठाएंगे यहां तुम आए ही हो ऐसा लक्षमी नारण बनने राजा रानी का प्रजा का नोकर चाकर बनना इसमें बहुत फरक है ना अभी का पुर्शार्थ फिर कल्प कल्पांतर के लिए कायम हो जा पिछाड़ी में सबको साक्षतकार होगा हमने कितना पुर्शाट किया अब भी बाबा केते अपनी अवस्था देखते रो मीठे से मीठे बाबा जिससे स्वरक का वर्सा मिलता है उसको हम कितना याद करते हैं तुम्हारा सारा मदार याद पर है जितना याद करेंगे उतना खुशी रहेगी जितना बाबा को याद करेंगे उतना खुशी रहेगी समझेंगे अब नजदीक आकर पहुँचे हैं कोई ठक भी जाते हैं पतानी मंजिल कितनी दूर है पहुँचे तो मेहनत भी सफल हो अब जिस मंजिल पे तुम जा रहे हो दुनिया नहीं जानती दुन इस समय हम बाबा के बन गए, अब बाबा की मत पर चलना है, अटेंशन देंगे, सिर्फ बाबा का बन ही नहीं जाना, उसके साथ साथ, बाबा की जो शिरिमत मिलती है, उस पर चलना है, पले विलायत में हो, वहां रहते भी सिर्फ बाब को याद करना है, तुमें शिरिमत मिलत आत्मतमों प्रधान से सतों प्रधान सिवाई याद के हो ना सके तुम कहते हों बाबा से पूरा वर्सा लेंगे जैसे हमारे मम्मा बाबा वर्सा लेते हैं हम भी पुर्शात कर उनकी गद्धी पर जरूर बैठेंगे मम्मा बाबा राज-राज इश्वरी बनते हैं तो हम भी इसे कहते हैं सहज राज यूग बल, तुम समझते हूं, योग से भौत बल मिलता है। समझते हम कोई विकरम करेंगे, तो सजा बहुत खाएंगे, पदवरर्ष्ट हो जाएगा। याद में ही माया विखन डालती है गाया जाता सत्गुरु का निंदक ठोर ना पाई वो कहते हैं गुरु का निंदक ठोर ना पाई निराकार का तो किसी को पता ही नहीं जो गुरुओं का गुरु है सत्गुरु वो निराकार्श्व बाबा है सत्गुरु का निंदक ठोर ना गाया जाता भगतों को फल देने वाला है भगवान, सादू संतादी सब भगत हैं, भगत ही गंगास्तनान करने चाते, भगत भगतों को फल थोड़े ही देंगे, भगत भगतों को फल दे, तो फिर भगवान को याद क्यों करें, यह है भगती मारग, सब भगत हैं, भगतों को फल देने वाला भगवान है, ऐसे नहीं कि जास्ती भगती करने वाले थोड़ी भगती करने वाले को फल देंगे, नहीं, भगती माना भगती, रचना रचना को कैसे वर्सा देगी, वर्सा रच्यता से मिलता है, इस समय सब हैं भगत, जब ज्यान मिलता है, तो भगती खुद बख्षुद छूट जाती है, जिने ज्यान समर्ष में आता है, भगती छूट जाती है, ज्यान जिन्दाबाद हो जाता है, ज्यान विगर सद्गती कैसे होगी, सब अपना हिसाब किताब चुक्तू कर चले जाते, तो अब तुम बच्चे जानते हो, विनाज सामने खड़ा है उसके पहले पुर्शार्थ कर बाबा से पूरा वर्सालिना है, विनाज से पहले बाबा से पूरा वर्सालिना है, जानते हो, हम पावन दुनिया में जा रहे हैं, जो ब्रामन बनेंगे, वही निमित बनेंगे, ब्रम्मा मुखवन शावली, ब्रामन बनने बिगर, ब्रामन बनने बिगर उच पदपा नहीं सकेंगे बाब निका जब तक का ब्रभ्व मुखवन शावली ब्रामर नहीं बनेंगे पक्के ब्रामर नहीं बनेंगे तब तक वर्सा नहीं ले सकते बाब बच्चों को रचते ही हैं वर्सा देने के लिए शिव बाबा के तुम है ही सृष्ट रचते हैं बच्चों को वर्सा देने के लिए शरीधारी कोई वर्सा देंगे आतमाई तो उपर में रहती हैं वहां तो वर्सेवा प्रालब्द की बात नहीं तुम अभी पुर्शार्थ कर प्रालब्द ले रहे हो जो दुनिया को पता नहीं इस समय नजदीक आता जा रहा है बॉम्स कोई रखने के लिए नहीं है तयारियां भूट हो रही हैं बाबा फर्मान करते मुझे याद करऊ नहीं तो पिछाड़ी में रोना पड़ेगा याद नहीं करेंगे तो रोना पड़ेगा राज विद्या के इम्तहान में कोई नापास होते हैं तो जाकर डूब मरते यहाँ गुसे की बात नहीं, पिछाड़ी में तुम्हें सक्षतकार्ब होतोंगे, क्या-क्या हम बनेंगे, वो भी पता चल जाएगा, लास्ट में क्या बनने वाले हैं, वो भी पता चल जाएगा, बाप का काम है पुर्शाट करना, बच्चें कहते बाबा, हम करम करते हुए याद करना भूल जाते हैं, कोई फिर कहते हैं याद करने की फुर्सत नहीं मिलती, बाबा केते हैं अच्छा समय निकाल कर याद में बैचो, अगर भूल जाते हैं तो बैठ कर अभ्यास करो, special समय निकाल कर याद करो बाप को याद करो आपस में जब मिलते हो तो ये कोशिश करो कि हम बाबा को याद करे मिलकर बैचने से तुम याद अच्छा करेंगे मदद भी मिलेगी मिलकर बाबा केते याद का भ्यास वढ़ाओ मिलकर बैचने से बाप को याद कर सकेंगे मदद मिलेगी मूल बात है बाबा को याद करना कोई विलायत जाते हैं वहाँ भी सिरफ एक बात याद रखो बाप की याद से तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान बनेंगे बाबा केते एक बात याद करो बाप को याद करना है योग बल से पाप भस मुझाएंगे बाप कहते मन मनाभव मुझे याद करो तो विश्व का मालिक बनेंगे मूल बात हो जाती है याद की कहीं भी जाने की बात नहीं घर में रहो सिरफ बाप को याद करो पवित्र नहीं बनेंगे तो याद नहीं कर सकेंगे पवित्र बनेंगे तो याद बाबा की बनी रहेगी ऐसे थोड़े यह सब आकर क्लास में पढ़ेंगे मंत्र लिया फिर भले कहीं भी चले जाओ सतो प्रधान बननी का रास्ता बाबा बताते हैं यूँ तो सेंटर पर आने से नहीं नहीं पॉइंट सुनते रहेंगे सेंटर पर आएंगे तो नहीं नहीं पॉइंट सुनते रहेंगे अगर किसी कारण से नहीं आ सकते हैं बरसात पढ़ती है, करफ्यू लगता है कोई बाहर नहीं निकल सकते, फिर क्या करेंगे अबी तो बाबा कहते, आप आ रहे हो सेंचर पर सुन रहे हो, कोई आसी परसितियां हो जाती है, कि घर से बाहर नहीं निकल सकते, तो उस समय क्या करेंगे, बारीश चो रही है, कर्फ्यू लगता है, करोना काल में भी हम समने देखा, नहीं निकल पाए घर से बार तब क्या करेंगे बाब केते कोई हर्जा नहीं ऐसे नहीं कि शिव के मंदिर में लोटी चड़ाने ही पड़ेगी कहां भी रहते तुम याद में रहो चलते फिरते याद करो औरों को भी यही कहो कि बाप को याद करने से विकरम विनाश होंगे देवता बन जाएंगे अक्षरी दो हैं बाप रच्टा सिवर्सा लेना है रच्टा एकी है वो कितना सहज रास्ता बताते हैं बाप को याद करने का मंत्र मिल गया बाबा केते यह बच्चपन भूल नहीं जाना जब बाबा ने आपका हाथ पकड़ा आपको निश्चे हुआ मैं बाबा का बच्चपन हूँ इस बच्चपन को भूल नहीं जाना आज हसते हो कल रोना पड़ेगा अगर बाप को भूलाया तो बाप से पूरा वर्सा नहीं ले पाएंगे बाबा केते अगर बाबा को भूल गए तो वर्सा नहीं मिलेगा रोना पड़ेगा पूरा वर्सा लेना चाहिए ऐसे बहुत है कहते स्वर्ग में तो चले जाएंगे जो तकदीर में होगा उनको कोई पुर्शार्थी नहीं कहेंगे मनुश्य पुर्शार्थ करते उन्च मर्तमा पाने के लिए अब जबकि बाबा से उन्च वर्तमा मिलता है तो गफलत क्यों करनी चाहिए बाबा को पुरा याद नहीं करेंगे तो प्रजा में नोकर चाकर जाकर बनेंगे इसमें खुश थोड़े होना चाहिए बच्चे समुख रिफ्रेश होके जाते हैं कई बांधेलिया हैं हरजा नहीं घर बैठे बाप को याद करती रो कितना समझाते हैं मोद सामने खड़ा है अचानक लड़ाई शुरू हो जाएगी देखने में आता लड़ाई जैसे की छिड़ी की छिड़ी बाब ने कहा रेडियो से भी सम्मालूम पड़ जाता है कहते थोड़ा भी गड़बड किया तो हम ऐसा करेंगे पहले से ही कह देते बॉम्स की मगरूरी बहुत है बाब केते बच्चे अजन योग बल में होश्यार हुए नहीं बाब केते भी बच्चों में जितना योग बल होना चाहिए याद के अच्छे अनुभव होने चाहिए वो भी हुए नहीं लड़ाई लग जाए ऐसे ड्रामांसर हो गई नहीं बच्चों ने पूरा वर्सा ही नहीं लिया, अभी पूरी राजधानी स्थापन हुई नहीं है, थोड़ा टाइम चाहिए, पुर्शार्थ कराते रहते, पता नहीं किस समय कुछ भी हो जाए, एरोप्लेन ट्रेन गिर पड़ती है, मोत कितना सैज खड़ा है, धरती हिलती है, स से पहले बाबा से वर्सा लेना है, बहुत प्रेम से बाप को याद करना है, बाबा, आपके बिगर हमारा दूसरा कोई भी नहीं, सरफ बाप को याद करते हो, कितना सहज रिती छोटे बच्चों को बैठ जैसे समझाते हैं, और कोई तकलीफ नहीं देता, सरफ मुझे याद करो, पवित्र बनो, काम चिता पर जल मरे, अब ज्यान चिता पर बैठ, पवित्र बन जाओ, तुमसे पूछते हैं, आपका उदेश्य क्या है, बोलो, शिर्व बाबा जो सब का बाप है, वो कहते हैं, मा में कम याद करो, तो तुम्हारे विकरम विनाश हो जाएंगे, एक बाबा की याद से विकरम विनाश हो जाएंगे, तुम्हारे परधान से सतो परधान बन जाएंगे, कलिउ में सब तमो परधान है, सबका सदगती दाता एक बाप है, बाबा केते मुझे याद करो, तो कट उतरती जाएगी, इतना पैगाम तो देई सकते हो, कि बाबा की या दुसरों को रूची से कहेंगे नहीं, दिल से नहीं निकलेगा, बाबा की याद करो, जो भी मिले उनको ये शिक्षा दो, मोच सामने कहड़ा है, और बाब कहते हैं, बाबा क्या कहते हैं, मोच सामने कहड़ा हैं? कि बच्चे मुझे याद करके वर्सा ले लो, आत्मा ही पतित बनी है, याद से आत्मा पावन बनेगी और कोई उपाय नहीं, ये पैगाम सब को देते जाओ, बहुतों का कल्यान हो जाहेगा, बाब कोई तकलीफ नहीं देते, सब आत्माओं को पावन बनाने वाला एक बाप ह सबसे उत्तम से उत्तम पुरुष बनाने वाला बाप है, जो पुझे थे, वो ही पुझारी बन गए, रामराज्ये में पुझे थे, अब रामराज्ये का अंत है, हम पुझारी से पुझे बनते हैं, बाबक को याद करने से फिर से पुझे बनते हैं, और उको भी रास्ता ब अनेक प्रकार के हैं तुम्हारा तो है एक प्रकार का सरफ बाप का परीचे देना है कोई भी मिले सत्य बाप का परीचे देना है श्रुब बाबा केते माम एकम याद करो तो तुम स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे निराकार श्रुब बाबा सबका सद्गति दाता बाबा आत् को कहते हैं मुझे याद करो तो तुम तमव प्रधान से सतोफ प्रधान बंचाएंगे यह तो सहज ना समझenge भुड़यां भी सर्विस कर सकती है मुल बात यह हैं शादी मुरादी कहीं पे भी जाओ, कान में एक बात सब को सुनाओ, गीता का भगवान कहते हैं, मुझे याद करू, इस बात को सभी पसंद करेंगे, गीता ग्यान दाता कहते हैं, मुझे याद करो, इस बात को सब पसंद करेंगे, जास्ती बोलने की दरकार नहीं, सरफ बाबा का पैगाम देना है, बाप केते मुझे याद करो अच्छा ऐसे समझो भगवान प्रेडवना करते हैं सवपन में सक्षतकार होते हैं आवाज सुनने में आता है कि बाप केते मुझे याद करो तो तुम तमोप्रधान से सतोप्रधान बन चाएंगे खुद भी सरफ यह चिंतन करो, तो बेडा पार हो जाएगा. ज्यान का चिंतन करेंगे, बेडा पार हो जाएगा. हम प्रैक्टिकल में बेहद बाब के बन गए. चिंतन के साथ साथ इस खुशी मेरो, हम बाबा के बन गए. बाबा से किस जन्मों का वर्सा ले रहे हैं, तो बाबा को भूल जाने से तकलीफ होने शुरू हो जाती है, बाब कितना सहज बताती है, अपने को आत्मा समझ, बाब को याद करो, आत्मा सतो प्रधान बन जाएगी, ये समझेंगे इनको रास्ता वरोबर राइट मिला, ये रास्ता कभी कोई बता न सके, अगर ओ कहीं शिव बाबा को याद करो, तो सादू आदी के पास कोन चाहेंगे, समय ऐसा आएगा जो तुम घर से बाहर भी नहीं निकल सकेंगे, बाबा को याद करते शरी छोड़ देंगे, अन्तकाल जो शिव बाबा सिम्रे, सुफिर नारायन योनी में उतरे, बाबनिक अगर बाबा को करो और प्यार करो, इसे प्यार करेंगे, बाबा से प्यार करेंगे, याद बिगर प्यार कैसी करेंगे, सुख मिलता है तब प्यार किया जाता, दुख देने वाले को प्यार ने किया जाता, दुख देने वाले को प्यार किया जाता, सुख देने वाले को प्यार किया जाता, बाबा के ते मैं तुम्हें स्वरक का मालिक बनाता हूं इसलिए मुझे प्यार करू बाबा की मत पे चलना चाहिए श्र बाबा की श्रीमत पे चलना चाहिए अच्छा दार्णा के लिए सार आज के मुझे बाद कांसी है खुशी में रहने के लिए याद की मेनत करनी है, व्याद का बल आत्मा को सतो प्रधान बनाने वाला है, प्यार से एक बाप को याद करना है, उच मरतबा पाने के लिए पढ़ाई पे पूरा पूरा ध्यान देना है, ऐसे नहीं जो तकदीर में होगा, गफलत छोड़ पूरा वर्से का अधिकारी बनना ह वर्दान है, सोचने और करने के अंतर को मिटाने वाले, स्वपरिवर्तक, स्वविश्व परिवर्तक भव, जो यथार्थ नहीं व्यर्थ है, उस व्यर्थ को परिवर्तन करने की मशीन्री, फास्ट करो, सोचा और किया, तब विश्व परिवर्तन की मशिन्द्री तेज होगी, अब इस थापना के निमित बनी हुए आत्माउं के, सोचने और करने में अंतर दिखाई देता है, इस अंतर को मिटाओ, तब स्वो परिवर्तक, स्वो विश्व परिवर्तक बन सकेंगे, अंतर थार्त है, उसको मिटा देना, उसको ठीक कर लेना है, ऐसे कोही स्वो परिवर्तक कहते हैं, जो स्वेम के परिवर्तन के लिए तयार है, वो ही विश्व परिवर्तक बन सकता है, स्लोगने सबसे लख्की वो, जिसने अपने जीवन में अनुभूती की गिफ्ट की है, आज हम लक्षे लेकर अपने याद के चार्ट को बढ़ाएंगे, चलते फिरते उड़ते बैठते, याद को अधिक सदिक महत्व देंगे, एक बाप को याद करना है, इस एक संकल्प को अंडरलाइन कर लेंगे, मुझे बहुत रुची से, प्यार से एक बापा को याद करना है, बापा के स्वरुप को देखते हुए, उनकी पवित्र किरणों को अपने में समाते हुए, बापा से वाइदा करें, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, आपको ही याद करोगे, आपकी याद से, मेरा जीवन, खुशियों से भरपूर हुआ है, मेरे जीवन की सारे मुश्किले दूर हुई है, प्यारे बाबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी याद से, मुझे सदा हर्षिद रहना है, बस एक को ही याद करना है, जो भी मिले, उसको भी याद दिलाना है, एक बाप को याद करो, ओम शाद अद्रिश है, खूल चक्षों तो देखो, आस्तित्व उनका महसूस होगा, अद्रिश है, खूल चक्षों तो देखो, पास्तित्व उनका महसूस होगा, मिल्लो उनको प्रमोतन में, मेहका लो मन की पेला, थाम इस वेग को जगा लो विवेग सारे जग का करण धार हो, मुरले की तान बज रहे हो, मुरले की तान बज रहे हो,